हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? गाइस अभी SBI में जो मूवमेंट आ रहा है उसमें काफ़ी अच्छा पैसा बना है मेरा। करीबन अगर 400 के लेवल से मैंने ऑलमोस्ट 475 का लेवल मैंने एक पकड़ा था और उसके बीच में मैंने काफ़ी अच्छी प्रॉफिट बनाई थी। और अगर आप देखोगे तो इसमें आप Strategies अगर प्रॉपरली फॉलो करके काम करेंगे और आपको एडजस्टमेंट कैसे करना है वो अगर आप फॉलो करेंगे तो चांसेस है इसमें प्रॉफिट बनने का, ठीक है। तो अभी अगर आप करंटली ये Strategy August का देखेंगे तो मुझे SBI अभी करंटली लेवल लग रहा है 429 पे कोट हो रहा है, ठीक है। और मैंने जो ब्रेक इवन रखी है वो थोड़ा सा ये Strategy में थोड़ा सा अलग है। आ, इसमें आपको मैंने करीबन 10 टू 11% की गैप रखी है अप साइड में, और नीचे साइड में भी मैंने थोड़ा सा प्रोटेक्टेड ही रखा है, तो करीबन 7 टू 8% का। तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि 397 टूटेगा, बट अकॉर्डिंग टू मी अगर लॉन्गर होरिजन में आ, के हिसाब से अगर आपके पास डिलीवरी होल्डिंग है और साइमल्टेनियसली आपको प्रोटेक्ट करके भी काम करना है तो ये आप Strategy इंप्लीमेंट कर सकते हैं, पर risk and reward in place. और जो भी आप ट्रेड करते हैं तो आपको आ, पता होना चाहिए कि फ्यूचर ऑन ऑप्शन में रिस्क इन्वॉल्व रहता है। अननेसेसरली आप इसमें ट्रेड करके फंस नहीं जाना जब तक आपको एडजस्टमेंट पता नहीं रहेगा तो, ठीक है। हमारा मेन मकसद ये होता है कि आपको कहीं ना कहीं प्रॉफिट हो प्रॉपर एडजस्टमेंट के बेसिस पे, तभी आप मार्केट में एंटर मारना या कोई Strategy में एंटर मारना जब आपको पता होगा तो, ठीक है। तो अभी अगर ये आप आज की Strategy देखेंगे जो मैंने बनाई है वो करीबन देखिए ये 450 का कॉल ऑप्शन मैं बाय कर रहा हूँ, ठीक है। आ, और आ, इसको मैंने 460 का मैंने दो शॉर्ट कर रहा हूँ और मैं 420 का बाय कर रहा हूँ और 410 के दो शॉर्ट कर रहा हूँ। इसकी देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट 80% है। आज की प्राइस की कोट कितनी हो रही है 429, ठीक है। तो भी मैं थोड़ा आउट ऑफ द मनी जाके शॉर्ट कर रहा हूँ, मेरे को इन द मनी में जाना नहीं है क्योंकि उसमें अगर मूवमेंट आया तो आपको गैप कम रहेगा, ठीक है। आपको ब्रेक इवन बढ़ाने के लिए मैंने देखिए ये ब्रेक इवन 397 से लेके 473 कर दिया है। इसमें देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट आपको अच्छा दिखा रहा है। इसमें आप रिस्क समझ जाइए कि क्या होता है। ये देखिए ये जो चार्ट है वो ऐसा दिखाएगा आपको, ओके। एक्चुअली ये वर्क कैसे करता है ये देखिए, अगर ये आपको यहाँ से देखिए आपका लॉस कब से स्टार्ट होगा, अगर ये 473 के ऊपर जाने चालू हो गया तो आपका लॉस स्टार्ट हो जाएगा गाइस, ओके। तो इसमें आप ध्यान रखना कि जब भी देखिए ये बीच में मिडिल पोर्शन में आया तो आपको अच्छा पैसा आएगा, अगर ये फ्लैट रहेगा ये बीच में रहेगा तो मिनिमम आपको साढ़े चार हज़ार तो कंफर्म है, ठीक है। तो मेरा पॉइंट क्या है कि अगर आपको एडजस्टमेंट आता है तो आप एडजस्टमेंट तभी करना जब ये 473 के लेवल पे आता है, या 47 अगर आपको लगता है कि यार ये भाग गया होगा, एक एग्जांपल ले लो, ये 460 पे या 465 पे चला गया, तो आप क्या कर सकते हो, जो नीचे का कॉल आपने आ, नीचे का जो पुट आपने ये किया उसको आपको ऊपर लेके आना पड़ेगा कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट करने के लिए। जो आपने शॉर्ट किया तो वो वो आप प्रॉफिट बुक करके थोड़ा सा आप आ, करीब में आ सकते हैं, मतलब ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा 20 या 25 पॉइंट के डिफरेंस में। इससे आपको क्या होगा, एक्सचेंज आपको क्रेडिट देगा और कहीं ना कहीं आपकी रिस्क लेवल यहाँ पे कम हो जाएगी। पर साइमल्टेनियसली आपको जब ये ऊपर जाता है, आपको सेम टाइम में आपको जब अगर 473 या तो 470 का कॉल ऑप्शन आपको बाई करना पड़ेगा, क्योंकि आपके 460 का दो शॉर्ट है और आपने ऑलरेडी 450 का बाई किया है। तो जब ये करीब में आता है, जैसे कि 460 या 470 के पहले आता है, तो उसके पहले ही आपको इसमें से निकलना पड़ेगा। ठीक है गाइस, तो प्रॉपर क्या है कि इसमें मैं एडजस्टमेंट भी बताता हूँ। अगर आप एडजस्टमेंट के बेसिस पे काम करोगे तो आपको पैसा बनने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी अच्छा है। ओके, अगर मिडल में रहता है तो भी पैसा है, अगर साइड में बंद होता है तो भी पैसा है। ठीक है, आपको खाली एडजस्टमेंट समझ में आ जाना चाहिए कि एडजस्टमेंट कैसे आएगा। और अचानक से इसमें कुछ अच्छा न्यूज़ आ रहा है तो आपको इमीडिएटली प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, ये आप ध्यान रखना। देखिए फ्यूचर एंड ऑप्शन में आप जब तक आपको Strategies पता नहीं है या किस तरह से Hedging करना है वो पता नहीं है, तो आप इसमें बिल्कुल काम मत करना। ये उन्हीं के लिए होता है जिसको प्रोटेक्शन लेवल पे काम करने और रेंज में काम करने आता है, वो वही लोग कर सकते हैं जिसको ये ब्रेक इवन समझ में आता है। तो मेरा एक्सपेक्टेशन ये है कि मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आपको मैं ब्रेक इवन समझा दूं, क्योंकि इसकी ब्रेक इवन काफ़ी वाइड है और, और ये अगर रेंज में बंद होता है तो आप पैसा बना के निकल सकते हैं गाइस। ठीक है, थैंक यू सो मच.